क्या होगी अटैक फिल्म की कहानी? किस तरीके से फिल्म में अखेला रेंजर जॉन इब्राहिम अपनी भूमिका निभाता है? आईए जानते हैं इस फिल्म की कहानी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर क्या होगी जॉन इब्राहिम की मोस्ट अवेटेट फिल्म आटैक की कहानी? दोस्तो सत्य में विजयते टू के साथ साथ ये फिल्म भी इन दिनों काफी बस बना रही है जिसे अगले साल की रिलीस किया जाएगा फिल्म की क्या कहानी होगी? फिल्म में जॉन इब्राहिम के सकरदार में देखने को मिलेंगे उन सभी बातों को लेकर आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं पहले तो हम आपको ये बता दे कि इस फिल्म को अगले साल 26 जनवरी 2022 को रिलीस किया जाएगा अब बात करें फिल्म की तो ये फिल्म एक अक्शन थ्रिलर फिल्म होगी जिसमें जॉन इब्राहिम लीड रोल में देखने को मिलेंगे अटैक एक कमांडो टीम द्वारा किये गए बचाव अभियान की कहानी पर आधारित फिल्म होगी जिसका नेतरित व एक अकेला रेंजर यानी जॉन इब्राहिम करता है बिना सबूत के हत्या और आज के समय के कश्मीरी पंडित के मुद्दो पर आधारित होगी कश्मीर घाटी के हिंदू जिनमें से अधिकांश कश्मीरी पंडित थे आतंकवात के परिणाम स्वरूप कश्मीर घाटी से भागने को मजबूर होए और ये फिल्म इन्ही वास्तविक घटनाओं पर आधारित होगी और ये एक बंधक संकट के बारे में होगी जिसने एक रास्ट्र को घुटने पर ला दिया इस फिल्म में आपको जॉन इब्राहिम का दमदार आक्शन देखने को मिलेगा फिल्म में जॉन इब्राहिम के अलावा और भी कलाकार है जिन में जैकलीन फर्नांडेस और रकूल प्रीट सिंग भी शामिल है जो इस फिल्म के मुख्य भूमिकाओं में नजर आएंगी इन तीनों के अलावा फिल्म में रतना पाठक शाह, प्रकाश राज, विकास शर्मा और शिफाली गांगुली जैसे कलाकार भी देखने को मिलेंगे फिल्म की डारेक्टर की बात करें तो इस फिल्म को डारेक्ट किया है लक्ष राज आनंध ने और प्रिडिउस किया है जैंतिलाल गड़ा, जॉन इबराहिम और अजय कूपर ने तो दोस्तो जॉन इबराहिम की ये फुल आक्शन थ्रिलर फिल्म के लिए आप कितने एक्साइटिड हो वो हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर जरूर बताएं